दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। चलिए पहले खबर में देखिए, वर्दी की चार रखने वाले युवाओं के लिए खुशखबरी। बिहार पुलिस में सड़सठ हजार नए पदों का होगा सृजन, इन पदों पर होगी सीधी बहाली। जी हाँ देखिए, वर्दी की चार रखने वाले युवाओं को एक बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। बिहार सरकार ने राज्य में पुलिस के खाली पदों को भरने की प्रक्रिया तेज कर दी है। गृह विभाग ने बुधवार को इसको लेकर संकल्प जारी कर दिया है। वहीं देखिए, मिले जानकारी के अनुसार गृह विभाग ने कैबिनेट बैठक के बाद पुलिस के सड़सठ हजार नए पदों के सृजन का संकल्प जारी कर दिया है। इन पदों पर एक साल में करीब चार हजार एक सौ बिरासी करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए खर्च का अनुमान लगाया गया है। बिहार पुलिस में आगामी तीन सालों के अंदर राज्य में दो दशमलव छप्पन लाख पुलिसकर्मी की जरूरत को पूरा करने का लक्ष्य बनाया गया है। इसको लेकर इस सड़सठ हजार नए पदों के सृजन के बाद अड़तालीस हजार चार सौ सतहत्तर पदों पर डायरेक्ट भर्ती की जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि बिहार पुलिस की सीधी भर्ती के तहत अड़तालीस हजार सात सौ सतहत्तर पदों में से बीस हजार नौ सौ सैंतीस पद दारोगा और उसके बराबर होंगे। वहीं सिपाही के बाईस हजार दस पद, ड्राइवर के पाँच हजार पाँच सौ पदों पर सीधी भर्ती होगी। इसके साथ ही इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम का दूसरा चरण लागू करने के लिए उन्नीस हजार दो सौ अठासी पद भरे जाएंगे। वहीं डायल एक सौ बारह के लिए इंस्पेक्टर रैंक में दो सौ उनसठ, दारोगा के अठारह सौ उनतीस, जमादार के बारह सौ अठारह, हवालदार के उनतीस सौ तैंतालीस, चालक हवालदार के छः सौ चौरानवे, चालक सिपाही के तेईस सौ तिरपन और सिपाही के नौ हजार नौ सौ बिरानवे पद भरे जाएंगे। इसको लेकर वित्त विभाग और कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। बड़ी खबर में देखिए, राज्य के खिलाड़ियों के लिए खुशखबरी, बिहार में मेडल लाओ सरकारी नौकरी पाओ, सीएम नीतीश की बड़ी घोषणा। जी देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घोषणा की है कि खेल प्रतियोगिताओं में पदक विजेता खिलाड़ियों को सीधी नौकरी दी जाएगी। आने वाले दिनों में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को बिहार प्रशासनिक सेवा, बिहार पुलिस सेवा या समकक्ष में सीधे नौकरी देंगे। मुख्यमंत्री ने गुरुवार को पाटलिपुत्र खेल परिसर में अठारहवीं राष्ट्रीय अंतर जिला जूनियर एथलीट प्रतियोगिता के उद्घाटन के मौके पर यह घोषणा की है। खिलाड़ियों को उन्होंने कहा कि मेडल लाओ नौकरी पाओ। बड़ी खबर में देखिए, तेजस्वी ने कर दिया ऐलान, मोइनुल हक स्टेडियम में जल्द होगा इंटरनेशनल मैच। जी देखिए, पटना के पाटलिपुत्रा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में गुरुवार को national inter district junior athlete meet का आयोजन हुआ। कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया। इस मौके पर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी मौजूद थे। इस मौके पर उन्होंने ऐलान किया कि अब जल्द ही मोइनुल हक स्टेडियम में इंटरनेशनल मैच लोग देखेंगे। बिहार सरकार मोइनुल हक स्टेडियम का नया निर्माण कराने जा रही है। अब जल्द ही हम लोग वहां इंटरनेशनल मैच देख सकेंगे। पुरानों यादों को याद करते हुए तेजस्वी ने कहा कि जब हम छोटे थे तब केन्या और जिम्बाब्वे के बीच मोइनुल हक स्टेडियम में मैच को देखे थे।
इस मैच के बाद आज तक कोई इंटरनेशनल मैच मोइन उल हक स्टेडियम में नहीं हुआ है। पटना में इस इंटरनेशनल स्टेडियम बनने के बाद लोग अपने चहेते खिलाड़ियों को मोइन उल हक स्टेडियम में खेलते हुए देखेंगे। हमारी यही कोशिश होगी। बड़ी खबर में देखें नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, इन सात जिलों में पिछड़े वर्ग के छात्रों के लिए हॉस्टल का होगा निर्माण। जी देखिए, बिहार सचिवालय में नीतीश कैबिनेट की अहम बैठक बुधवार को हुई थी। इस बैठक में कुल 18 एजेंडों पर कैबिनेट की मुहर लगी थी, जहां सीएम कैबिनेट ने पिछड़े वर्ग के छात्रों के लिए बड़ा उपहार दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कैबिनेट में राज्य के सात जिलों शिवहर, मधुबनी, वैशाली, सीतामढ़ी, औरंगाबाद, गया और लखीसराय में सौ सौ बेड के पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं के रहने के लिए हॉस्टल का निर्माण होगा। बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में इसकी मंजूरी दी गई है। भाई देखिए, इस हॉस्टल के निर्माण पर कुल चौंतीस करोड़ इक्यानवे लाख इक्यासी हजार रुपये खर्च होंगे। प्रत्येक हॉस्टल के निर्माण पर चार करोड़ अंठानवे लाख की योजना है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के नर्सिंग कैडर में बदलाव की तैयारी, स्टाफ नर्स होंगे नर्सिंग ऑफिसर, प्राथमिक इलाज का मिलेगा अधिकार। जी देखिए, बिहार में इलाज के वर्तमान आवश्यकताओं को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग नर्सिंग कैडर में व्यापक बदलाव करने जा रहा है। इसके तहत स्वास्थ्य सेवाओं के महत्वपूर्ण अंग नर्सों की सेवा और पदनाम को लेकर कई बदलाव होंगे। स्टाफ ग्रेड ए नर्स के पदों को अपग्रेड कर इसका पदनाम नर्सिंग ऑफिसर किया जाएगा। इनको इलाज करने का कुछ अधिकार भी मिलेगा। इससे ग्रामीण क्षेत्र में चिकित्सकों के नहीं रहने पर वह अपने स्वविवेक से मरीज का प्रारंभिक इलाज कर उन्हें रेफर कर सकती है। वहीं देखिए, इसी प्रकार से बेसिक कोर्स करने वाली नर्सों को छह माह का अतिरिक्त प्रशिक्षण देकर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर यानी कि सीएचओ का दर्जा मिलेगा। राज्य में सीएचओ को अपग्रेड करने का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसके अलावा गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को होने वाले तकलीफ में एएनएम को कुछ चिकित्सीय परामर्श देते हुए रेफर करने के अधिकार पर भी विचार किया जा रहा है। जहाँ देखिए, पटना मेट्रो में अंडरग्राउंड सबवे से जुड़ेगा बिहार म्यूजियम और पटना म्यूजियम, अगले माह से शुरू होगा निर्माण। जहाँ देखिए, बिहार म्यूजियम को पटना म्यूजियम से जोड़ने वाले प्रस्तावित करीब डेढ़ किलोमीटर लंबे अंडरग्राउंड सबवे का निर्माण कार्य जल्द शुरू होने की उम्मीद है। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के मुताबिक इसके निर्माण को लेकर एजेंसी चयन का टेंडर इसी माह संभावित है। मार्च तक एजेंसी का चयन पूरा होने पर काम शुरू कर दिया जाएगा। वहीं वर्क ऑर्डर मिलने के बाद तीस महीने के अंदर काम को पूरा किया जाना है। इस प्रोजेक्ट पर कुल तीन सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की खर्च अनुमानित है। वहीं नगर विकास एवं आवास विभाग ने हाल ही की बजट में राशि में से पाँच करोड़ रुपए उपलब्ध कराए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये सभी पटना म्यूजियम परिसर से शुरू होकर जमीन के अंदर विदावित मार्ग, तारामंडल, आयकर गोलंबर, पटना वीमेंस कॉलेज होते हुए पटना म्यूजियम के परिसर में निकलेगा। वहीं वातानुकूलित सुविधाओं से लैस यह सिंगल टनल तीन मीटर ऊंचे और तीन मीटर चौड़ा होगा। एक ही टिकट पर दर्शक दोनों परिसर में घूम सकेंगे। वहीं अधिकारियों के मुताबिक इस सुरंग को भी म्यूजियम का लुक दिया जाएगा।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार के पेट्रोल पंप पर शुरू होगा पेट्रोल में 20 फीसदी एथेनॉल का मिश्रण, प्रदूषण में आएगी कमी। जी हाँ देखिए, बिहार में भी पेट्रोल में 20 फीसदी एथेनॉल का मिश्रण शुरू हो गया है। अभी पटना की जीरो माइल स्थित इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के पेट्रोल पंप पर 20 फीसदी एथेनॉल मिश्रित पेट्रोल मिल रहा है। धीरे धीरे पटना गया और पटना मुजफ्फरपुर राष्ट्रीय मार्ग पर अब स्थित पेट्रोल पंप पर 20 फीसदी एथेनॉल ब्लेंडिंग कराई जाएगी। फिलहाल बिहार समेत पूरे देशों में से पेट्रोल में 10 फीसदी एथेनॉल की ब्लेंडिंग होती है। जहां तक बिहार में एथेनॉल के उत्पादन का सवाल है तो अभी चीनी मिलों की डिस्टिलरिंग में करीब 12 करोड़ लीटर सालाना होता है। वहीं देखिए, बिहार की नई एथेनॉल पॉलिसी आने के बाद राज्य सरकार ने 17 एथेनॉल उत्पादन यूनिट को मंजूरी दी है। केंद्र सरकार ने पेट्रोल में 10 फीसदी एथेनॉल मिश्रण के लक्ष्य को समय से पूरा हो जाने से उत्साहित होकर 20 फीसदी के लक्ष्य को भी समय पूर्व पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 6 फरवरी को इसकी शुरुआत की थी। बड़े खबर में देखिए, बिहार के स्कूलों में नियुक्त होंगे सात हजार कंप्यूटर शिक्षक। जी हाँ देखिए, रोजगार को लेकर बिहार सरकार ने बड़ा ऐलान किया है। बिहार के सभी माध्यमिक और उच्च विद्यालयों में से एक एक कंप्यूटर शिक्षक की नियुक्ति होगी। बिहार सचिवालय में हुई नीतीश कैबिनेट की अहम बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। और देखिए, कैबिनेट से पास अन्य प्रस्तावों में से खगड़िया में जवाहर नवोदय विद्यालय के लिए जमीन देने का प्रस्ताव भी शामिल है। कैबिनेट ने खगड़िया के चौथल के बोरेन में सात दशमलव एक एक पाँच एकड़ क्षेत्र में जवाहर नवोदय विद्यालय के लिए जमीन देने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इसके लिए पथ निर्माण विभाग भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय को फ्री में जमीन देगा। बड़े खबर में देखिए, बिहार डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए बड़ी आवेदन की तिथि अब इस तारीख तक कर सकते हैं आवेदन। जी हाँ देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि को बढ़ा दी है। इससे पहले आवेदन करने की तिथि 8 फरवरी थी, जिसे समिति ने बढ़ाकर 15 फरवरी कर दिया है। समिति ने गुरुवार को नोटिस जारी कर कहा है कि डीएलएड प्रवेश परीक्षा को लेकर स्टूडेंट 15 फरवरी तक एडमिशन करवा सकते हैं। राज्य भर के 307 डीएलएड कॉलेज के तीस हजार सात सौ सीटों पर एडमिशन के लिए आवेदन अब 15 फरवरी तक ऑनलाइन कर सकते हैं। एडमिट कार्ड 2 मार्च तक जारी कर दिया जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 13 से 20 मार्च तक ऑनलाइन आयोजित की जाएगी। बड़े खबर में देखिए, अब स्टील के बर्तन में बच्चे खाएंगे मिड डे मील। सत्तर हजार स्कूलों के लिए खरीदे जा रहे हैं बर्तन। जी देखिए, बिहार के प्राथमिक और मध्य स्कूलों में चल रही मध्याह्न भोजन योजना को लेकर बड़ा निर्णय लिया गया है। अब राज्य के सत्तर हजार से अधिक प्राथमिक मध्य स्कूलों में बच्चों को मध्याह्न भोजन स्टील के बर्तन में दिया जाएगा। इसको लेकर सभी जिलों के डीएम को निर्देश जारी किया गया है। दरअसल आपको बता दें कि मध्याह्न भोजन योजना में शुरुआती दिनों में टीम के बने बर्तनों में बच्चों को भोजन परोसा जाता था, जिसको लेकर कई तरह के सवाल भी उठाए जाते थे। जिसके बाद केंद्रीय अध्ययन में यह बात सामने आई कि टीन में भोजन खाना स्वास्थ्य के लिहाज से उचित नहीं है। अब इसी को ध्यान में रखते हुए स्टील के बर्तनों को खरीदने का आदेश दिया गया है।
बड़े खबर में देखिए, संघ प्रमुख मोहन भागवत का बिहार दौरा आज, बाबा रामदेव भी होंगे शामिल। जहाँ देखिए, संघ प्रमुख मोहन भागवत 10 फरवरी को बिहार आ रहे हैं। भागलपुर में मोहन भागवत महर्षि मेही आश्रम को लोकार्पण करेंगे। इस कार्यक्रम में उनके साथ बाबा रामदेव और महावीर मंदिर के सचिव किशोर कुणाल भी शामिल होंगे। महर्षि मेही आश्रम को 10 क्विंटल फूलों से सजाया जा रहा है। संघ प्रमुख और बाबा रामदेव के आगमन को लेकर महर्षि मेही आश्रम कुप्पा घाट के आसपास सुरक्षा की कड़ी व्यवस्था की गई है। सुरक्षा के लिए नागपुर से भी बारह सदस्यीय टीम आश्रम पहुंच चुकी है। इसके साथ सुरक्षा व्यवस्था पर बिहार पुलिस के अधिकारियों की भी नजर है। बड़े घर में देखिए, अब नीतीश तेजस्वी सीमांचल में करेंगे रैली। पांच माह पहले पूर्णिया के जिस मैदान में आए थे अमित शाह, वहीं एकता दिखाएगा महागठबंधन। जी देखिए, सीमांचल के वोट बैंक पर महागठबंधन की भी नजर है। 2024 का लोकसभा चुनाव अभी दूर नहीं है। अब महागठबंधन की ओर से 25 फरवरी को पूर्णिया में बड़ी रैली की तैयारी की जा रही है। महागठबंधन की यह रैली गृह मंत्री अमित शाह की पूर्णिया में जनसभा के करीब पाँच माह बाद हो रही है और उसी रंगभूमि मैदान में हो रही है। तेईस सितंबर 2022 को अमित शाह ने पूर्णिया में यही जन भावना रैली की थी। इसमें उन्होंने 2024 के लोकसभा चुनाव का खाका खींचा था। देखिए, अब खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव महागठबंधन के अन्य नेताओं के साथ पूर्णिया में ही रैली करेंगे। रैली का मकसद महागठबंधन का शक्ति प्रदर्शन तो रहेगा ही और हाल ही में बिहार में हुई राजनीतिक घटनाओं के बाद एकता दिखाने का भी मौका होगा। बड़े खबर में देखिए, जारी हुआ एसएससी सीजीएल टीयर वन का रिजल्ट। जी देखिए, कर्मचारी चयन आयोग ने सीजीएल टीयर वन का रिजल्ट जारी कर दिया है। परीक्षार्थी S S C dot N I C dot in पर जाकर अपना परिणाम चेक कर सकते हैं। सफल और असफल अभ्यर्थियों के मार्क्स 22 फरवरी 2023 को जारी होंगे। आयोग ने 1 दिसंबर से 13 दिसंबर 2022 तक ऑनलाइन मोड में इस भर्ती परीक्षा का आयोजन किया था। इसके जरिए केंद्र सरकार के विभागों में लगभग सैंतीस हजार पदों पर नियुक्ति होगी। देश भर से करीब 31 लाख युवाओं ने इस भर्ती को फॉर्म भरा था। बड़े खबर में देखिए, बिहार में सातवें चरण के शिक्षक बहाली जल्द, पचास फीसदी पदों पर सीधी नियुक्ति, प्रशासन को भेजी गई नियमावली। जी देखिए, बिहार में सभी तरह के शिक्षक की नियुक्ति के लिए एक ही प्रकार की नियमावली बनाई गई है। शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया से जुड़ी नियमावली के विभागीय प्रस्ताव को हरी झंडी दे दी है। प्रस्तावित नियमावली की खास बात यह होगी कि रिक्त पदों में से पचास फीसदी पद पदोन्नति से भरे जाएंगे। साथ ही प्रस्तावित नियमावली में अर्जित अवकाश दो गुना कर दिया गया है। वहीं देखिए, शिक्षा मंत्री के अनुमति के बाद औपचारिक मंजूरी के लिए प्रस्ताव सामान्य प्रशासन, वित्त और विधि विभाग को भेज दिया गया है। उम्मीद जताई जा रही कि होली से पहले कैबिनेट हर हाल में शिक्षक नियमावली हरी झंडी दे दी है। जानकारी के मुताबिक नियमावली में नियुक्तियों और प्रमोशन के अलावा सेवा शर्तों पर विशेष रूप से फोकस किया गया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।